हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? IAT 2024 का एग्ज़ाम नज़दीक आने वाला है। जैसे जैसे एग्ज़ाम नज़दीक आ रहा है वैसे ही हमें डर लग रहा है कि सर हम एग्ज़ाम में क्या करेंगे, कैसे हम क्वेश्चन अटैम्प्ट करेंगे। मेनली बायोलॉजी वालों को लग रहा है कि हम मैथ्स के क्वेश्चन किस तरीके से अटैम्प्ट करें, कौन-कौन से टॉपिक पर फोकस करें, कौन-कौन से टॉपिक स्कोरिंग टॉपिक हैं। और सेम मैथ्स वालों को डाउट है क्योंकि मैथ्स में बहुत सारे टॉपिक हैं, तो वो चाहते हैं कि लास्ट के हम 20 दिनों में उन्हीं टॉपिक पर फोकस करें जिनसे क्वेश्चन आते हैं। तो आज की वीडियो में हम यही डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट हैं, कौन-कौन से टॉपिक से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को बिना किसी देरी के। तो मेनली मैंने मैथ्स के टॉपिक्स को चार सेक्शन में डिवाइड किया है। पहला सेक्शन ये रहा, सेकंड ये रहा, थर्ड ये रहा, फोर्थ ये रहा। तो चारों सेक्शन को एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो पहले सेक्शन में मैंने डाला है set theory, quadratic equation, cube roots of unity and binomial theorem, trigonometry and inverse trigonometry. ये जो सेक्शन है इससे क्वेश्चन वन टू टू ही आते हैं, ओनली एक ही आएगा या दो आएगा। लेकिन ये सेक्शन क्यों इंपॉर्टेंट है ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। जैसे ट्रिग्नोमेट्री और इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री है, इससे क्वेश्चन डायरेक्टली नहीं आते, लेकिन ये जो टॉपिक है ना आपके कैलकुलस में सबसे ज़्यादा यूज होते हैं। लाइक एज मैक्सिमम मिनिमम में यूज हो जाएंगे, मैक्सिमम मिनिमम आपसे पूछ लेगा। डेफिनेट इंटीग्रेशन में कैसे यूज होते हैं, डेफिनेट इंटीग्रेशन में आपसे एरिया में पूछ लेगा, find the area under curve between sine x and cos x. तो ये जो टॉपिक है मेनली रिलेट होते हैं कैलकुलस से, डायरेक्टली इनसे क्वेश्चन नहीं आता है। तो आप अगर बायोलॉजी वाले स्टूडेंट हो तो इन टॉपिक्स को अगर बेसिक भी पढ़ते हो तो भी काम चल जाएगा, ठीक है। और हाँ, ये वाला टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रूट्स ऑफ यूनिटी, क्योंकि इससे IAT 2023 एंड 2022 में एक एक क्वेश्चन आए हैं। तो ये टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इस टॉपिक को तो करके ही जाना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है coordinate geometry section. Coordinate geometry में मैंने वेक्टर थ्री डी और कॉम्प्लेक्स नंबर भी डाला है। ये क्यों डाला है इसको भी हम डिस्कस करेंगे। स्ट्रेट लाइन और वेक्टर थ्री डी, इन दोनों को मिला के एक क्वेश्चन आना ही आना है। एक क्वेश्चन या तो स्ट्रेट लाइन से आएगा या वेक्टर थ्री डी से आएगा, एक क्वेश्चन तो आना ही आना है। और एक क्वेश्चन कॉम्प्लेक्स नंबर से आएगा, या तो कॉम्प्लेक्स नंबर से इधर से आएगा या फिर जो रूट्स ऑफ यूनिटी, क्योंकि रूट्स ऑफ यूनिटी जो है कॉम्प्लेक्स नंबर का ही टॉपिक है। अगर इधर से क्वेश्चन नहीं आया तो कॉम्प्लेक्स नंबर का इधर से आएगा, और इधर से किस टाइप का क्वेश्चन आएगा, find the distance between two complex number, argument of z, maximum value of mod z, locus of complex number, इस टाइप के क्वेश्चन यहाँ से आएंगे। बाकी के ये जो चार टॉपिक हैं इनसे एक क्वेश्चन आता है, या तो सर्किल से आ जाएगा, या पैराबोला से, या इलिप्स से, या हाइपरबोला से। मेनली पैरामेट्रिक फॉर्म से क्वेश्चन आते हैं। जैसे पैराबोला की पैरामेट्रिक फॉर्म होती है eighty comma eight two, two eighty comma eighty square, तो इस पैरामेट्रिक फॉर्म से क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ये जो टॉपिक है, ये जो सेक्शन है, टाइम टेकन है, लेकिन इससे question mainly one two three, three to four आते हैं, ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते, ठीक है। तो मैं बायोलॉजी वाले स्टूडेंट को प्रेफर करूंगा केवल आप स्ट्रेट लाइन कर लीजिए, वेक्टर थ्री डी कर लीजिए, कॉम्प्लेक्स नंबर कर लीजिए, इसको तो कर ही लीजिए कॉम्प्लेक्स नंबर को।
और वेक्टर को, क्योंकि वेक्टर थ्री डी आप फिजिक्स में भी पढ़ते हैं तो उसी का थोड़ा सा एक्सटेंशन है, ज़्यादा आपको एफर्ट नहीं मारना पड़ेगा। तो अगर आप ये टॉपिक कर लेते हैं तो आपके वेक्टर थ्री डी और कॉम्प्लेक्स नंबर से दो क्वेश्चन तो डायरेक्ट लग जाएंगे। क्लियर है? टू क्वेश्चन आपके डायरेक्ट यहां से आ जाएंगे vector three D and complex number से फॉर बायोलॉजी स्टूडेंट। क्लियर है? बायोलॉजी वाले इन टॉपिक्स को छोड़ सकते हैं क्योंकि लास्ट ट्वेंटी डेज बचे हैं, तो इन टॉपिक को आप करोगे तो आपको इतना समझ में भी नहीं आएंगे। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब आता है सबसे ज़्यादा स्कोरिंग टॉपिक, कैलकुलस। तो कैलकुलस क्यों स्कोरिंग है, कौन कौन से टॉपिक इसमें इंपॉर्टेंट है, किस किस टाइप के क्वेश्चन आते हैं, चलिए डिस्कस करते हैं। अब इसमें सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है application of derivative, definite indefinite integration and differential equation. इसमें मैं प्रायोरिटाइज करता हूँ क्योंकि देखो इस वाले सेक्शन से फाइव टू सेवन क्वेश्चन आते हैं, फाइव टू सेवन क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे कैलकुलस से। क्लियर है? तो पहले मैं बोलूंगा आपको डिफरेंशियल इक्वेशन कीजिए। डिफरेंशियल इक्वेशन एक सबसे इजी टॉपिक है और इसमें मेनली जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है linear differential equation. Linear differential equation से क्वेश्चन बहुत आता है, बहुत आसान आता है और सबसे इजी टॉपिक है लीनियर डिफरेंशियल इक्वेशन। उसके बाद मैं बोलूंगा आपको एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव करने के लिए। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में क्या इंपॉर्टेंट है, maxima and minima. Sir maxima minima क्या होता है, बायोलॉजी वाले कैसे जानेंगे? तो मैं बायोलॉजी वालों को बोलूंगा फिजिक्स में ये पहले से ही पढ़ चुके हो, मैक्सिमा मिनिमा आप फिजिक्स में पढ़ते हो, उसी का थोड़ा सा एक्सटेंशन है। तो अगर आप फिजिक्स में पढ़े हुए हो अच्छी तरीके से मैक्सिमा मिनिमा, तो वही को अप्लाई करना है। Okay, after that integration. Integration है बहुत डेफिनेट एंड इंडेफिनेट। इंडेफिनेट में जो, सॉरी डेफिनेट में जो इंपॉर्टेंट है area under curve, area under curve सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और जो बायोलॉजी वाले स्टूडेंट हैं इंटीग्रेशन तो फिजिक्स में भर भर के पढ़ते हैं, तो उनको ज्यादा एफर्ट लगाने की जरूरत नहीं है, मेनली उनको एरिया अंडर कर्व पढ़ना है। ठीक है, और बचा limit continuity differentiability. Limit continuity differentiability में अगर आपको एल हॉस्पिटल रूल आता है, एल हॉस्पिटल रूल, तो आपके लिए लिमिट कंटिन्यूटी सबसे ज्यादा आसान टॉपिक हो जाएगा। अब इनसे किस किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, देखो एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से मेनली टू टू थ्री क्वेश्चन आ जाते हैं और डेफिनेट इंडेफिनेट इंटीग्रेशन से वन टू टू क्वेश्चन आ जाता है, लिमिट से वन क्वेश्चन आता है और डिफरेंशियल से वन क्वेश्चन। इस तरीके से पार्टीशन होता है। तो मेनली जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है थ्री और फोर है, application of derivative and integration. Clear हुआ? चलिए, तो ये सबसे ज्यादा स्कोरिंग टॉपिक है। अगर किसी ने, या मैथ्स का स्टूडेंट हो या बायोलॉजी का, इस टॉपिक को अच्छी तरीके से कर लिया तो उसके हाथ में फाइव टू सेवन क्वेश्चन है। और IAT में टोटल फिफ्टीन क्वेश्चन आते हैं, पंद्रह में से अगर आपने सात क्वेश्चन कर लिए तो आधा पेपर तो खत्म ही हो गया मैथ्स का, अब बाकी के टॉपिक बचे। चलिए अब लास्ट सेक्शन जो है <coughs> सबसे ज्यादा स्कोरिंग सेक्शन है और इसमें जो टॉपिक हैं इंडिपेंडेंट टॉपिक हैं, किसी भी चैप्टर से लिंक नहीं करते। लाइक जैसे मैंने यहाँ पे बताया था एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव में ट्रिग्नोमेट्री का यूज आ जाता है, लेकिन ये जो टॉपिक है ना किसी से लिंक नहीं है, सारे इंडिपेंडेंट टॉपिक हैं, किसी भी चैप्टर से लिंक नहीं है। देखिए पी एंड सी, इंडिपेंडेंट टॉपिक, हाँ प्रोबेबिलिटी जो है पी एंड सी पर लिंक करता है, थोड़ा सा करता है, इसीलिए मैंने इसको नीचे रखा है, ठीक है। प्रोबेबिलिटी स्टेट से हर साल एक क्वेश्चन आता है, या तो प्रोबेबिलिटी से आएगा या स्टेट से आएगा। पिछले साल जो आया था प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन आया था और बहुत आसान आया था। आफ्टर डेट मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट, सबसे इंडिपेंडेंट टॉपिक और हर साल एक क्वेश्चन देखने को मिलता है मैट्रिक्स डिटर्मिनेंट से और वो बहुत आसान आता है। Sequence series, relation and function, इन दोनों को मिला के एक क्वेश्चन आता है, या तो सीक्वेंस सीरीज से आएगा या रिलेशन फंक्शन से आएगा। इन जनरल क्वेश्चन जो आता है रिलेशन फंक्शन से आता है, पी एंड सी से भी एक क्वेश्चन आता है। और ये जो टॉपिक है ना, इन टॉपिक्स चारों पांचों टॉपिक को आप आठ से दस दिन में कवर अप कर सकते हो। मतलब आठ से दस दिन में अगर आप इन पांचों टॉपिक को करते हो तो आपके हाथ में फोर टू फाइव क्वेश्चन है। Four to five question IAT exam के इन पांचों टॉपिक से हैं। और इन पांचों टॉपिक्स के जो क्वेश्चन आते हैं ना, आप आंसर एलिमिनेशन से कर सकते हो। आंसर एलिमिनेशन मतलब कि आप ऑप्शन को एलिमिनेट करके, जैसे चार ऑप्शन आए उनमें से तीन ऑप्शन को आपने एलिमिनेट कर दिया तो जो बचा हुआ ऑप्शन है वो आपका राइट ऑप्शन है। तो इन टॉपिक्स में आप वो भी अप्लाई कर सकते हो। Wish you all the best. फोड़ डालो IAT exam को। धन्यवाद।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए SciAstra और करें अपने IAT and NEST का सपना साकार। Download the app now.